नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल ADDA GURU पे। आज मैच खेला जाएगा इंडिया वर्सेस जिम्बाब्वे के बीच में तीसरा T20I और दूसरे मैच में आप लोगों को पता है क्या आग लगा के आए हैं भाई। अभिषेक शर्मा को कैप्टन करके आए थे और अभिषेक शर्मा ने जो परफॉर्मेंस दिया, मतलब मजा ही आ गया। और आप लोगों को साफ-साफ बताया था कि अगर इंडिया बैटिंग करता है तो अभिषेक शर्मा को कैप्टन जरूर करिएगा, और अपने लोगों ने ये तो देख ही लिया कि भाई किस तरीके से वो परफॉर्मेंस दिया है। और अगर सिकंदर राजा यहाँ पर सबसे पहले बैटिंग करता है तो मैंने उस पहले मैच में कह दिया था कि अगर बैटिंग आता है सिकंदर राजा की टीम, मतलब जिम्बाब्वे की, तो सिकंदर राजा कैप्टन हो गए, अभिषेक शर्मा उतने अच्छे नहीं। और उस वैसा ही हुआ कि अभिषेक शर्मा उस मैच में भी फ्लॉप हो गए और सिकंदर राजा ने कमाल कर दिया। तो गाइज इस तरीके के प्रिडिक्शन के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। अगर आपको यकीन नहीं होता लास्ट दोनों वीडियो उठा सकते हैं और साथ ही साथ में हमारे टेलीग्राम पे चेक कर सकते हैं। देखिए भाई ये है लास्ट मैच के रिजल्ट और ये है अपना टीम, देख सकते हैं अभिषेक शर्मा कैप्टन और रवि बिश्नोई वाइस कैप्टन भी दे रखे, क्या परफॉर्मेंस आया है भाई, ठीक है। आवेश खान, मुकेश कुमार, तो सभी लोग हैं। तो इस तरीके के भाई टीम हम आप लोगों को प्रोवाइड किया जाता है। और आप लोगों ने ये भी देखा कि भाई जो हमारे पास में ल्यूक जोंगवे थे उन्होंने भी अच्छा खासा बैटिंग करके दिया, बॉलिंग से चलो चार ओवर करके दिया, कुछ नहीं कर पाए, डेथ में भी आए, लेकिन बल्लेबाजी से कमाल करके दिया, वो भी अपनी टीम में थे। तो कुछ इस तरीके का परफॉर्मेंस और इस तरीके का एनालिसिस आपको मिलते रहते हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का मैच, जो कि तीसरा T20I मैच होगा। हाँ, एक इंपॉर्टेंट बात है कि भाई टेलीग्राम पे कैसे जुड़े। टेलीग्राम पे जुड़ने के लिए आपको क्या करना है भाई, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है टेलीग्राम का, और पहले कमेंट, फर्स्ट कमेंट में मैंने टेलीग्राम का लिंक दे दिया है। ध्यान में रखना, बहुत सारे मेरे नाम से फ्रॉड चैनल है तो उनसे बचकर रहिएगा। एक रुपए मैं किसी से लेता नहीं हूँ प्राइम टीम के नाम से, और कोई भी प्राइम टीम बेचता हो दो गाली मेरी तरफ से दो, क्योंकि प्राइम के चक्कर में मत जाओ भाई। कमाना है तो दस हजार और एक्स्ट्रा लगा लो ना, अगर दस हजार कमाना है तो आपको अगर इतना ही नॉलेज है तो कमा लो वैसे करके, है कि नहीं है। चलिए, अपनी विनिंग रेशियो बहुत जबरदस्त है, आप जाके चेक कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं भाई आज के मैच की। दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि आज के मैच में आपको इंडियन टीम में थोड़ा चेंजेस नजर आ रहे हैं। चेंजेस क्या नजर आ रहे हैं, वो है कि संजू सैमसन स्क्वाड में ऐड हो चुके हैं और आज के मैच में प्रोबेबली आपको खेलते हुए भी दिख सकते हैं। ध्रुव जुरेल और ये शायद से आपको ना ही दिखे क्योंकि अभी तक विकेट कीपिंग में कर रहे थे, अब संजू सैमसन आपको दिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में जो सी मदाने थे वो पहले मैच में, क्योंकि दोनों ध्रुव जुरेल और वो बहुत नीचे में आ रहे थे, इस वजह से उतना मौका नहीं मिल पा रहा था, तो आप यहाँ पर से सी मदाने की जगह पे आप संजू सैमसन को ले सकते हो। विकेट कीपिंग में थोड़ा सा एक्स्ट्रा अच्छे रहते हैं और जिस तरीके का पहला मैच हुआ था तो वैसे कंडीशन में संजू सैमसन थोड़ा सा एक्सपीरियंस्ड है, संभाल भी सकते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं भाई शुभमन गिल फ्लॉप रहे हैं भाई, शुभमन गिल बुरी तरीके से फ्लॉप रहे, लेकिन चलने के चांसेस अच्छे खासे बन रहे हैं, आप लेके चल सक सकते हैं और कुछ ग्रैंड लीग टीम में आप कैप्टनसी भी ट्राई कर सकते हैं। आज के मैच में इंडिया बैटिंग फर्स्ट के केस में ज़्यादा अच्छे रहते हैं, ठीक है।
चेजिंग में उतने ज़्यादा किफ़ायती नहीं हो पाए, लेकिन बैटिंग फर्स्ट में काफ़ी बढ़िया रहे हैं। इसके बाद में बात कर लेते हैं, रिंकू सिंह ने कमाल की परफॉर्मेंस दिया। अगर फिर से इंडिया बैटिंग करता है और एक और ज़बरदस्त पारी देखने को मगर मिला यशस्वी हमारे पास में जो अभिषेक शर्मा, उनसे अगर देखने को मिला और उनके साथ में ऋतुराज गायकवाड़, शुभमन गिल या फिर कोई और बल्लेबाज टॉप ऑर्डर के, वैसे तो शुभमन गिल रहेंगे, उसके बाद में ऋतुराज गायकवाड़ ही रहेंगे, है कि नहीं है। लेकिन आज के मैच में यशस्वी जायसवाल भी आपको देखने को मिल सकते हैं, ध्यान में रखिएगा, यशस्वी जायसवाल भी दिख सकते हैं। तो यशस्वी जायसवाल काफी कमाल के बल्लेबाज हैं, स्ट्राइक रेट अच्छा है। तो आज रिंकू सिंह जो प्रमोट हुए थे, हो सकता है रिंकू सिंह की जगह पे आज यशस्वी जायसवाल ही आए, इस चीज के लिए तैयार रहिएगा। और एक बड़ा न्यूज ये है कि भाई इतने सारे चेंजेस हुए हैं, यशस्वी जायसवाल ओपन करते थे, अब देखते हैं सबसे पहले तो पॉसिबल प्लेइंग 11 में ये करेंगे क्या, क्या दो लेफ्ट हैंडी को उतार देंगे, यशस्वी अभिषेक शर्मा और यशस्वी जायसवाल से ओपन करवाएंगे, शुभमन गिल वन डाउन आएंगे। अगर वन डाउन आए तो ध्यान में रखना भाई, अगर वन डाउन आए तो कैप्टन जरूर जरूर ट्राई करना शुभमन गिल को, ध्यान में रखना, ठीक है। बाकी देखते हैं प्लेइंग 11 में ये लोग क्या चेंजेस करते हैं, कभी भी कुछ भी लेके आ सकते हैं। बाकी ये लोग अगर अच्छे किए तो आपको रिंकू सिंह फिर से प्रमोट होते हुए दिख सकते हैं। बैटिंग फर्स्ट के केस में इंडिया अगर बैटिंग पहले करता है तो रिंकू सिंह प्रमोट होते दिख सकते हैं। आपके लिए हमेशा से मैं बताता हूँ ग्रैंड लीग के पिक रहते हैं, क्योंकि ये स्ट्राइक रेट इतने अच्छे, कभी भी ये प्रमोट होते हैं। हाँ, बैट अगर सेकंड इनिंग में बात करें तो थोड़ा सा अगर इनकी बल्लेबाजी आ रहा है तो उसका मतलब है कि भाई विकेट्स ऊपर गिरे हैं, तो कभी-कभी ये चलते भी है, कभी-कभी ये फ्लॉप भी जाते हैं। तो अकॉर्डिंग टू वो रहता है कि इंडिया टीम कितने प्रेशर में है, ठीक है। इसके बाद में बात करते हैं गायकवाड़, काफी बढ़िया परफॉर्मेंस दिया आज के मैच में, खेलते हुए दिख सकते हैं गायकवाड़। तो ये दो ऑप्शन तो बहुत बढ़िया है। इसके साथ में अगर आपको सात चार खेलना है तो आप लोग उसमें यशस्वी जायसवाल के साथ आज उतर सकते हैं अपनी टीम के साथ में, ठीक है। बाकी यहाँ पर से देखो साफ सीधी बात है, रियान पराग शायद से आज ना खेले। मधेरवेरे ने अच्छे परफॉर्मेंस दिया, लेकिन शायद दोनों मैच में ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिया, डिसेंट बढ़िया परफॉर्मेंस है। और मैंने जैसे कि मैंने बताया था कि इस साल ये दो, दो ही मैच खेले इस साल और वो इंडिया के सामने ही खेले। हालांकि ये बॉलिंग भी कराना जानते हैं, इसकी मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, लेकिन अभी डाल नहीं रहे क्योंकि इनके पास में पार्ट टाइम ऑफ स्पिनर है और साथ ही साथ में सिकंदर राजा भी है। तो अभी के लिए ऋतुराज गायकवाड़ और शुभमन गिल और मैं यशस्वी जायसवाल को भी मैं देके चल रहा हूँ, जिससे कि आप लोग कंफ्यूज ना हो, बाद में खेलते हुए दिखे तो आप लोग ट्राई कर सकते हो भाई, ठीक है। अभी नहीं ले रहा हूँ, चलो बाद में ही बता दूंगा क्योंकि फिर आप कंफ्यूज हो जाओगे। सिकंदर राजा मस्ट है पिक है। सिकंदर राजा बैटिंग पहले आता है जिम्बाब्वे का, तो आपके कैप्टन वाइस कैप्टनसी का बहुत बेहतरीन चॉइस है। इसी के साथ में कुछ कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी और भी रहेंगे, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। अभिषेक शर्मा बहुत बेहतरीन रहे दोस्तों, ध्यान में रखना चेजिंग के केस में कई बार ये फ्लॉप हो सकते हैं, जैसे हमने पहले मैच में देखा। तो कुछ टीमों में अगर इंडिया का सेकेंड इनिंग में बैटिंग आ रहा है तो कुछ टीमों में आप अभिषेक शर्मा को ड्रॉप भी कर सकते हो। हालांकि बॉलिंग एक ऑप्शन है, बॉलिंग से विकेट्स तो नहीं निकाल पा रहे, उतने क्लासिक बॉलर तो अभी तक नहीं बने, थोड़ा सा खेलते खेलते एक्सपीरियंस हो जाएगा। तो अभिषेक शर्मा का चेजिंग के केस में, मतलब चेजिंग के केस में एक आध टीम में आप रिस्क ले सकते हो, वो मैं आप लोगों को पहले बता रहा हूँ क्योंकि फर्स्ट मैच में हम लोगों ने वही नोटिस किया कि अभिषेक शर्मा के जगह पे वॉशिंगटन सुंदर को अगर ले लेते तो ग्रैंड लीग अपना लग जाता, ठीक है। इसके बाद में बात करते थे वॉशिंगटन सुंदर, नो डाउट भाई वॉशिंगटन सुंदर बहुत बेहतरीन कर रहे हैं। लास्ट मैच की भी बात करें तो कैच वैच पकड़ के एक आध विकेट निकाल के कर ही दिया उन्होंने काम। और जिम्बाब्वे का टीम इतना ही वीक है कि भाई ये सबके सामने विकेट्स गंवा रहे हैं, और अगर दो तीन ओवर मिल जा रहा है तो उसमें विकेट्स मिल ही जा रहा है। और हरारे का पीछे भाई पिच रिपोर्ट तो मैं बताया नहीं, आगे बढ़ गया, लेकिन कोई बात नहीं, आप लोगों ने इतने मैच देख लिए हैं। इंडिया बैटिंग करता है तो एक हाई स्कोर बन रहा है, बाकी जिम्बाब्वे है तो वो हाँ एक लो स्कोर भी बन जा रहा है, कभी कभी अनप्रिडिक्टेबल। वो पहला मैच अनप्रिडिक्टेबल था, उस पर मत जाओ, लेकिन यहाँ पर ठीक है, बैलेंस पिच रहता है, नॉर्मली एक बैलेंस पिच रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर वॉशिंगटन सुंदर हो गया। अब बात कर लेते हैं बी बेनेट की, बहुत बेहतरीन है भाई, शुरुआत में ओवर है, ओपन बॉलिंग कर रहे हैं एक सौ दो ओवर, और साथ ही साथ में बल्लेबाजी भी अच्छा कर लेते हैं और इस साल फॉर्म भी अच्छा है, तो बी बेनेट आपकी टीम में होने चाहिए। हाँ, अब बी बेनेट को जैसे कि मैंने पहले मैच में, दूसरे मैच में आपको करके दिया था, उसमें क्या हुआ था कि इनको विकेट्स तो नहीं मिले, विकेट्स नहीं मिले थे और रन बना दिया था, थोड़ा सा थोड़ा सा रन बना दिया था, जिसमें अगर मैं बात करूं तो इसमें देखिए बी बेनेट ने 43 पॉइंट्स दिए थे, ड्रीम टीम में आ गए थे। अब बात करें बी बेनेट तो ड्रीम टीम में आ गए थे क्योंकि इनको इन्होंने थोड़ा सा अच्छा रन बना दिया था, लेकिन इनके ओवर कम थे। इसी की जगह पे लास्ट मैच में आप देखिए तो यहां पर देखेंगे ल्यूक जोंगवे, ये देखो ल्यूक जोंगवे, ल्यूक जोंगवे जो है वो उनकी बात करें तो ये भी डीटी टीम में आए थे, ये 39 पॉइंट्स दिए थे। इनके पास में पॉजिटिव क्या था, ये तो बल्लेबाजी किए ही किए हैं। दूसरी चीज ये है कि ये चार ओवर किए थे, डेथ ओवर्स में गेंदबाजी किए थे, तो भाई ऐसा नहीं होता हर मैच में इनको विकेट ना मिले। हालांकि इंडियन टीम है इस वजह से वो विकेट्स नहीं दे रहे हैं, लेकिन कई बार लास्ट में जाकर चौके छक्के मारने पड़ते हैं रन बढ़ाने के चक्कर में, वहां पर विकेट्स मिल जाते हैं। तो ये भाई डेथ में करवाया, चार ओवर करवाया, इसका बेनिफिट मिला, साथ ही साथ में बल्लेबाजी तो करके ही दे रहा है, लास्ट मैच में करके दिया, तो इस वजह से दोनों ही ठीक ठाक बंदे हैं। हाँ, कुछ टीमों में आप रोटेशन कर सकते हो क्योंकि ल्यूक जोंगवे बॉलिंग फर्स्ट के केस में लोग नहीं ले रहे हैं। अभी भी सिलेक्शन देखो ल्यूक जोंगवे का सिर्फ और सिर्फ नौ परसेंट है। तो अगर जिम्बाब्वे का बॉलिंग आ रहा है तो ल्यूक जोंगवे को आप लोग फिर से एक मौका दे सकते हैं, जैसे हमने उन्हें लास्ट मैच में दिया और अच्छा करके दिया बंदे ने, ठीक है। तो ये आपकी चॉइस है, आप क्या करना चाहते हो। अब बी बेनेट को बात करें भाई, बैटिंग आ रहा है, बॉलिंग एक दो ओवर कर रहा है, वो आप ले सकते हो, ठीक है। लेकिन आपको मैं समझा दूंगा कि क्या करना है। इसके बाद में बात करते हैं बॉलर्स, तो भाई भर लो। पहली बात यह है कि इंडिया का जो भी बॉलर आ रहा है उसको तो भर लो भाई, सबको विकेट्स दे रहे, किसी को भी विकेट्स मिल जा रहा है, दो एक दो ओवर दे रहे तब भी। रवि बिश्नोई को पढ़ ही नहीं पा रहे, आवेश खान को भी भाई विकेट मिल ही गया <laughs> सेकंड इनिंग में भी बहुत सारे भाई लोग नहीं लेके आए थे, तो आवेश का मतलब सात चार में वैसे तो नॉर्मली लेके ही आएगा भाई, जो नॉर्मल टीम बनते हैं इलेवन वन में तो लेके ही आएगा, तो इनको तो रखना ही पड़ेगा। इसके बाद में मुकेश कुमार को भी रखना पड़ेगा।
तो देखो मेन बॉलर जो है वॉशिंगटन सुंदर, रवि बिश्नोई, आवेश खान, मुकेश, ये सेट है, इनकी जगह कोई ले नहीं रहा। अब अगला जो चार ओवर है वो कौन करेगा, तो इसमें भाई थोड़ा सा देख लेना भाई, थोड़ी सी चेंजेस हो सकते हैं प्लेइंग इलेवन में, ठीक है, इसके लिए रेडी रहिएगा। अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ। सो यहाँ पर देखो अभिषेक शर्मा तो चार, अगर ऐसी प्लेइंग इलेवन आता है तो अभिषेक शर्मा के फिर से चार ओवर पूरे आ सकते हैं। थोड़ा बहुत आप लोगों को चेंजेस भी नजर आ सकता है, लेकिन मैं अभी मान के चल रहा हूँ कि भाई रियान पराग तो बाहर हो गए, तो अभिषेक शर्मा के चार ओवर पूरे आ जाए। खलील सेकंड मैच नहीं खेला था, तो देख लेना, अगर बॉलर्स बढ़ा दे तो बॉलर्स ले लेना भाई, ठीक है, सिंपल सी बात है। अब जब जबकि बॉलर्स नहीं है तो हमारे पास में पा-, part time bowler Abhishek Sharma हो गए, ये अपने चार ओवर करवा देंगे तो अच्छी बात है भाई, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी बना सकते हो, ठीक है। सिकंदर राजा हो गए, ये बेहतरीन चॉइस है। बाकी ये ऑप्शन आपके लिए बहुत बढ़िया है, आठ और दो का कॉम्बिनेशन हो चुका है। चाहो तो इसमें जो भी खिलाड़ी यशस्वी जायसवाल के साथ जा सकते हो, ठीक है, या आपको लग रहा है कोई एक और बॉलर आएगा उसके साथ उतर सकते हो, या अगर इंडियन बॉलर्स के, देखो गाइस ये जो टीम है ये ऑलमोस्ट समझ लो फिक्स है, ये प्लेयर्स फिक्स्ड है, इसमें ज़्यादा रोटेशन कर ही नहीं सकते हम लोग, ठीक है। संजू सैमसन के जगह पे हो सकता है बल्लेबाजी ना मिला हो तो कैच थोड़े कम मिले हो, तो वो सी मदाने हो सकता है, वो बहुत ज़्यादा मैच डिसाइड नहीं करेगा, ठीक है। लेकिन हाँ ये टीम जो है अभी समझ लो ये ऑलमोस्ट फिक्स हो चुका है। अब इसके जगह पे देखो क्या करना है दोस्तों, अगर आपको यशस्वी जायसवाल ओपन करते हुए दिखे या वन डाउन खेलते हुए दिखे तो यशस्वी जायसवाल का जगह बना लेना, ठीक है, ले लेना। और आज के मैच में अगर यशस्वी जायसवाल खेले तो सिकंदर राजा बी मैनेट के तो समझ लो ओवर्स थोड़े ज़्यादा बढ़ गए, बी मैनेट के ओवर्स थोड़े से ज़्यादा बढ़ सकते हैं, तो इसके भी चांसेस हाई है। तो ये हो गया, ठीक है। सिकंदर तो चार ओवर कर ही रहा है, लास्ट ओवर में तीन मैच के तीन ओवर करवाया था, तो ये रहा। अब जो है सब आपके सामने है। अब बात कर लेते हैं अगर कुछ डिफरेंट ट्राई करना है तो किसको ट्राई करना है। डिफरेंट ट्राई करने जाना है तो बैटिंग बॉलिंग फर्स्ट के केस में, खासकर बॉलिंग फर्स्ट के केस में कौन-कौन अच्छे होंगे वो मैं बता देता हूँ। बी मुजरवानी ठीक ठाक है, डेथ में ओवर्स करवाते हैं लेकिन बल्लेबाजी थोड़ा सा कम रहता है, ठीक है। बॉलिंग फर्स्ट के केस में आप लोग चाहो तो ल्यूक जोंगवे को फिर से ट्राई कर सकते हो, ये एक डिफरेंशियल पिक है, नौ लोगों, नौ परसेंट लोगों ने लिया, नौ लोगों ने नहीं लिया, तो ये एक चॉइस है। बॉलिंग सेकंड आता है जिम्बाब्वे का, बॉलिंग सेकंड है, तो ऐसे केस में आप एक चॉइस और ले सकते हो, वो है डब्लू मेदरवे। ऑफ स्पिन करवाता है बंदा, मैं बार बार बोल रहा हूँ, बल्लेबाजी से दोनों ही मैच में बढ़िया करके दिया, जरूरत पड़ सकता है अगर यशस्वी जायसवाल खेल रहा है, रिंकू सिंह हो गया वो भी लेफ्ट हैंड ही है, अभिषेक शर्मा लेफ्ट हैंड ही है, तो बहुत सारे लेफ्ट हैंड ही नजर आ रहे हैं, तो उसके चक्कर में हो सकता है डब्ल्यू मेदरवे से आपको एक आध ओवर और दिख जाए और विकेट्स निकल भी सकता है, क्या पता, क्योंकि सबको हिट करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। इसके बाद में दूसरा भाई टी चतारा को कब ले, लास्ट मैच में हम लोगों ने टी चतारा को लिया ही नहीं, कुछ नहीं करके दिया भाई। तो T Chatara second inning bowling में ज्यादा अच्छा रहता है। इसके बाद में बात कर लेते हैं और कौन है, टी चतारा ज्यादातर सेकंड इनिंग में ज्यादा किफायती नजर आ रहा है, ठीक है, ध्यान में रखना टी चतारा। मुजरबानी को क्या है कि मुजरबानी जो है फिर भी आप ले सकते हो, लेकिन बहुत देखो बहुत किफायती नहीं है, क्योंकि ये इंडियन बैट्समैन की विकेट तो थोड़े कम ही ले पा रहे हैं। विकेट्स जो ले रहे हैं वो ज्यादातर कौन ले रहा है, इंडिया के बॉलर्स ही ले रहे हैं। फिर भी क्योंकि अनप्रिडिक्टेबल कभी भी हो जाता है, अगर सेकंड इनिंग में बॉलिंग आ रहा है या बॉलिंग फ्रेंडली नेचर है तो फिर आप भी मुजरबानी का हाई स्कोर नहीं नजर आ रहा है, और पहले इनिंग में भाई इन्होंने रन भी ज़्यादा नहीं बनाए कि भैया कोई बल्लेबाज पॉइंट्स देगा, तो ऐसे केस में जिम्बाब्वे अगर सबसे पहले यहाँ पर से देखिए क्या बैटिंग कर रहा है जिम्बाब्वे, तो ऐसे केस में आप भी मुजरबानी, टी चतारा इनको थोड़ा सा ट्राई कर सकते हो। देख ला भाई कमाल हो, होता <laughs> कुछ नहीं है भाई, ठीक है, चलो वो सब, सब बाद में समझ में आएगा, कुछ चीज़ छुपाना ही सही रहता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग समझ सकते हैं कि एक आध बॉलर आप बढ़ा सकते हैं। <clears throat> फिर लुक जोंगवे को मत लेना, चलो तो ये हो गया। अब मैं बात करता हूँ मैं किसको लेके चल रहा हूँ। मैं अभी के लिए यशस्वी जायसवाल को ही दे रहा हूँ, ठीक है, हाईली चांस है कि वो खेलेंगे, ठीक है। अब भाई ये टीम हमारा बन चुका है, इसमें आप लोग यशस्वी जायसवाल के जगह पे एक आध रोटेशन कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। तो अब कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी, दोस्तों मैं पहले से शुरू से ही बताते हुए आ रहा हूं कि मेरा कैप्टन कौन होगा, कौन वाइस कैप्टन होगा, हर बार समझा रहा हूं। आज के मैच में मैं फिर से बता रहा हूं कि मैंने पहले भी बताया है कि आप लोग कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देखो, इंडियन बॉलर्स में रखेंगे जो बॉलिंग करेगा ज़्यादा से ज़्यादा, वहां पर आप कैप्टनसी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि जिम्बाब्वे पूरे दस विकेट से आ रहे हैं, तीन तीन विकेट्स निकाल जा रहे हैं बॉलर। तो आप बॉलिंग सेशन में चाहे अभिषेक शर्मा हो, वॉशिंगटन सुंदर हो, रवि बिश्नोई हो, आवेश खान हो, मुकेश कुमार हो, ग्रैंड लीग खेल रहे हो, कैप्टन इनमें लेते जाओ, चाहे सबको बनाओ, ठीक है, अच्छा ही कर रहे हैं बंदे और बढ़िया कर रहे हैं कैप्टनसी।
क्योंकि विकेट्स गवा रहे हैं। याद रखना शुभमन गिल वन डाउन उतरते हैं तो आपको शुभमन गिल को देना पड़ेगा एक आध टीम में कैप्टन, ठीक है, ग्रैंड लीग की कॉम्बिनेशंस में। बाकी स्मॉल लीग में क्या कर सकते हैं, स्मॉल लीग में दोस्तों अगर मैं बात करूं तो सिकंदर राजा, अगर इंडिया जिम्बाब्वे का बैटिंग आ रहा है फिर से, तो आप चाहो तो सिकंदर राजा को कैप्टन कर सकते हो, ठीक है। चाहो तो बी मैनेट को कैप्टन कर सकते हो, डिफरेंशियल होगा बिल्कुल, बल्लेबाजी टॉप ऑर्डर पे शुरुआत में ओवर कर रहा है, पता चला शुरुआत में फिर से बी मैनेट ने अभिषेक शर्मा का विकेट निकाल दिया जैसे पहले मैच में निकाला था, लेकिन ओवर्स कम दिए थे, इनके ओवर्स कट गए थे, इतना अच्छा करा था फिर भी इसके ओवर्स काट दिए थे, ठीक है, क्योंकि ये लोग अपने वो टी चतारा इन लोगों से बॉलिंग कराए थे क्योंकि वो भी अच्छा कर रहे थे इस वजह से। बाकी अभिषेक शर्मा वाइस कैप्टनसी की अच्छी चॉइस है फिर से, अब तो दुनिया भर के लोग कैप्टन करने जाएंगे, मगर इंडिया अगर चेस करता है, ध्यान में रखना, इंडिया अगर चेस करता है तो ऐसे केस में आप चाहो तो अभिषेक शर्मा को वाइस कैप्टन कर सकते हो, और कैप्टन जो है, सॉरी, अगर इंडिया चेस करता है तो अभिषेक शर्मा को कैप्टन कर सकते हो फिर से, वाइस कैप्टन आप बॉलर्स में रवि बिश्नोई, आवेश खान, मुकेश कुमार को कर सकते हो, ऐसे आपके लिए बन सकते हैं। अगर जिम्बाब्वे सबसे पहले बैटिंग करता है तो ऐसे केस में सिकंदर राजा को कैप्टन कर सकते हो, और वाइस कैप्टन जो है आप चाहो तो अभिषेक शर्मा या फिर रवि बिश्नोई, आवेश खान, मुकेश कुमार, इनमें आप सोच सकते हो, ठीक है। तो आपकी मर्जी है कि आप क्या करना चाह रहे हो। सब चीज ऑलरेडी बता, बता दिया हूं, रोटेशन समझना क्या क्या बोला हूं, थोड़ा सा पीछे जाओ 10-5 मिनट फिर से सुनो, उसको टीम बनाते टाइम एनालाइज करोगे तो सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं भाई नेक्स्ट वीडियो के साथ में। काफी जबरदस्त विनिंग चल रहा है अपना, और आप लोग देख ही रहे हो कितना कंटिन्यूअसली विनिंग कर रहे हैं। आप हमारे टेलीग्राम पे जुड़कर देख सकते हो, टेलीग्राम का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में मैंने पिन कर दिया है। तो जल्दी से जाइए, देरी मत कीजिए, जुड़िए हमारे साथ में। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, टाटा बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, लव you all.